अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में कतर के बारे में दो अहम लेटेस्ट अपडेट देने वाले हैं। एक तीसरा अपडेट भी है जो कि नॉर्मल है। अगर आप कतर के बारे में अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। 15 नवंबर से दुकानों और शॉपिंग मॉल्स के लिए जो रूल लागू होंगे उसको हम आगे बताने वाले हैं। आज का जो पहला अपडेट है वो है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की तरफ से। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने मार्केट से एक चॉकलेट जो कि बेल्जियम का है, 28 फरवरी 2022 का प्रोडक्ट है, नाम आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, spirit of trade mark spar है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने इसके बेचने पर मार्केट में रोक लगा दिया है। इसकी वजह यह है कि इस चॉकलेट में बादाम का मटेरियल पाया गया है जो कि कुछ लोगों के लिए एलर्जी का सबब बन रहा है। आज का जो दूसरा अपडेट है वो है बलदिया की तरफ से, जहां पर बलदिया वालों ने उमसलाल में एक होटल को 15 दिनों तक के लिए बंद कर दिया है। यहां पर जिस कंडीशन में खाना दिया जा रहा था वो मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ के मुताबिक फिट नहीं था। दोस्तों, अगर आप मेरे वीडियोस को रेगुलर देखते हैं तो आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि पिछले कुछ दिनों से रोज़ाना बलदिया वाले कहीं पर किसी दुकान में, किसी होटल में, किसी स्टोर में जाते हैं और वहां पर छानबीन करने के बाद में अगर कुछ भी गड़बड़ नज़र आता है तो फ़ौरन उसके ख़िलाफ़ एक्शन लेते हैं, जिसके बारे में मैं पिछले कई वीडियो से आप लोगों को अपडेट देता आ रहा हूं। दोस्तों, आज का जो सबसे मेन अपडेट है वो भी बलदिया ही की तरफ से है। दुकानों के लिए, चाहे वो कोई भी दुकान हो, सुपरमार्केट हो, होटल हो, शॉपिंग मॉल्स हो या शॉपिंग सेंटर हो, इन तमाम जगहों पर 15 नवंबर 2022 से ये रूल लागू हो जाएगा। इन तमाम जगहों का जिसका मैंने अभी नाम लिया है, 15 नवंबर 2022 से वर्ल्ड कप के शुरू होने से 5 दिन पहले से ऐसे प्लास्टिक के थैले, शॉपर या बैग जो भी कह लें, जो कि एक ही बार यूज़ होता है उसके बाद उसको फेंक दिया जाता है, तो ऐसे प्लास्टिक के थैले को यूज़ नहीं कर सकते हैं। जैसे अभी आप किसी दुकान में सब्ज़ी ख़रीदते हैं या कोई भी सामान ख़रीदते हैं तो दुकान वाले जो आपको प्लास्टिक देते हैं तो प्लास्टिक आप रूम में ले जाकर उसको फेंक देते हैं एक बार यूज़ करने के बाद में। तो 15 नवंबर 2022 के बाद ऐसे प्लास्टिक के थैले को यूज़ नहीं कर सकते हैं, बल्कि इसकी जगह ऐसे प्लास्टिक के थैले को यूज़ किया जाएगा जो कि दोबारा तिबारा सेबारा इसको बार बार यूज़ कर सकते हो। इसी तरह प्लास्टिक का ऐसा थैला जो कि एक ही बार यूज़ के काबिल हो लेकिन उसको फेंकने से वो आसानी से गल और सड़ जाए, तो ऐसे थैले को भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मेन मकसद है कतर में कचरे को कम से कम करना। एक बात आप ये भी याद रखें कि ये रूल कब लाया जा रहा है, वर्ल्ड कप के शुरू होने से 5 दिन पहले। उस वक्त पूरा कतर लोगों से भरा रहेगा, ऐसे लोगों से जो कि वर्ल्ड कप देखने के लिए बाहर से जाएंगे। ऐसे वक्त में कतर में जितनी भी दुकान है, जितने बड़े भी शॉपिंग सेंटर या मॉल हैं, ये सारी जगह पर लोग भरे रहेंगे। फिर उसी हिसाब से कचरा भी फेंका जाएगा।
बलदिया वालों ने प्लास्टिक के ऐसे बैग के बारे में और भी खुलकर वजाहत किया है कि जिस प्लास्टिक बैग की मोटाई 40 माइक्रोन से कम होगी तो ऐसे प्लास्टिक को यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसकी जगह ऐसे थैले को यूज़ कर सकते हैं जो कि यूज़ करने के बाद में अगर उसको फेंक दिया जाए तो वो खुद ब खुद ख़राब हो जाए, या ये कि ऐसा थैला जो कि बार बार यूज़ के काबिल हो। यहाँ पर यह भी कहा गया है कि इस चेंजिंग से आम कस्टमरों की जेब पर कोई भी एडिशनल खर्चा नहीं होगा, मतलब इससे आम लोगों को अलग से कुछ और पे नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।